नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं अभिमन्यु भारद्वाज आपका स्वागत करता हूं my big guide smart class में। दोस्तों, आपने देखा होगा आप किसी वेबसाइट पे गए तो वहाँ पे कुछ ड्रॉप डाउन मेन्यूज़ होते हैं, जहाँ पर आपने किसी Country को सेलेक्ट किया तो दूसरी Dropdown menu में वहाँ के स्टेट्स आ जाते हैं, और जब आप किसी State को सेलेक्ट करते हैं तो वहाँ की सिटीज़ आपको तीसरी Dropdown menu में दिखाई देती हैं। तो ये ऐसी जो फिल्टरिंग या multi level drop down menu आप अपने Excel में कैसे बना सकते हैं, ये जानेंगे हम आज के वीडियो में। तो ये वीडियो लास्ट तक देखिए, ये आपके बहुत काम आने वाला है।
तो जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, हमारे पास यहाँ पर तीन कैटेगरी हैं। पहली कैटेगरी राज्य की है यानी State की है, और दूसरी कैटेगरी ज़िले की है यानी डिस्ट्रिक्ट की है, और तीसरी कैटेगरी ब्लॉक है। अब ये काफ़ी बड़े डेटाबेस को यहाँ पर फ़िल्टर किया है हमने तीन छोटे-छोटे ड्रॉप डाउन मेन्यूज़ बनाकर। आप देखेंगे डेटाबेस यहाँ पर हमारे पास ये है, जहाँ पर एक जो लिस्ट है वो हमारे पास स्टेट्स की है, और दूसरी लिस्ट में उन स्टेट्स के हमने यहाँ पर जो डिस्ट्रिक्ट हैं वो यहाँ पर हमने टाइप किए हैं, और जो तीसरी लिस्ट है उस डिस्ट्रिक्ट की कुछ सिटीज़ हैं या कुछ ब्लॉक हैं वो हमने वहाँ पर टाइप किए हैं। तो ये जो लिस्ट है ये कुछ इस तरीके से आई है। यहाँ पर अगर हम इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको केवल देश के स्टेट्स दिखाई देंगे, और आप किसी भी State को अगर यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं तो उसी State के आपको यहाँ पर दूसरी लिस्ट में डिस्ट्रिक्ट दिखाई देंगे। आप देखिए यहाँ पर अभी हमने महाराष्ट्र को सिलेक्ट किया है तो आप केवल महाराष्ट्र के डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर देख पाएंगे, और अगर हम यहाँ पर उत्तर प्रदेश को सेलेक्ट करते हैं तो आप उत्तर प्रदेश के ही यहाँ पर ज़िले देख पाएंगे। और इनमें से भी अगर आप किसी ज़िले को सेलेक्ट करते हैं तो उस डिस्ट्रिक्ट के आप यहाँ पर नीचे ब्लॉक देख पाएंगे। तो आप देखेंगे यहाँ पर ब्लॉक आपको दिखाई दे रहे हैं, और यहाँ से हम अगर दूसरे डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करते हैं तो उसी के आपको यहाँ पर City या ब्लॉक यहाँ पर दिखाई देते। तो ये जो फिल्टराइजेशन है ये बहुत सारी जगह पर काम आता है। आपने अक्सर देखा होगा इंटरनेट पर इस तरीके की लिस्ट बनी रहती हैं, कहीं पर फॉर्म फिलिंग के लिए भी इसको इस्तेमाल किया जाता है और कहीं पर डेटा फिल्टर कराने के लिए भी इसको इस्तेमाल किया जाता है। तो आप भी अगर ऐसी लिस्ट बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो लास्ट तक देखिए, ये आपके बहुत काम आने वाला है। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख रहे हैं, हमने यहाँ पर एक डेटाबेस तैयार किया है एक स्कूल के बच्चों का, और यहाँ पर हमने एक टेबल बनाई है क्लास के नाम्स की, और दूसरी टेबल बनाई है हमने उस क्लास के सेक्शंस की, और तीसरी टेबल हमने यहाँ पर बनाई है जो सेक्शन में बच्चे पढ़ते हैं उनकी। तो ये बच्चे कितने भी हो सकते हैं, उदाहरण के लिए हमने यहाँ पर हर क्लास में चार-चार बच्चे दिखाए हैं। अब इनकी डेटाबेस को फ़िल्टर कैसे करेंगे और इस टेबल को बनाने में और इस डेटाबेस को बनाने में आपको किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना है, ये हम जान लेते हैं। तो सबसे पहले आते हैं हम क्लास वाली टेबल पर। यहाँ पर हमने जो स्पेलिंग ली है वही स्पेलिंग आपको उसके डाउन वाली लिस्ट में उसके हेडर में लेनी है। तो आप देखेंगे यहाँ पर हमने फिफ्थ लिखा है, उसी तरीके से हमको यहाँ पर फिफ्थ लिखना है, फोर्थ लिखना है, थर्ड लिखना है। और इसके नीचे जो हमने सेक्शंस लिए हैं उन सेक्शंस की जो स्पेलिंग है वो सेम हमें उसके आगे वाले मेन्यू के लिए रखनी है उसके हेडर में। अब यहाँ पर एक चीज़ और भी है कि यहाँ पर सभी स्पेलिंग्स में आपको नंबर का यूज़ कहीं भी नहीं करना है और स्पेस का इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आप स्पेस लगाते भी हैं, जैसे हमने यहाँ पर फिफ्थ ए लिखा है, तो उसके लिए आप अंडरस्कोर का इस्तेमाल करेंगे। आप देखेंगे यहाँ पर नीचे एक अंडरस्कोर लगा हुआ है और उसके बाद ए लिखा हुआ है।
तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे तो ये टेबल ठीक से काम करेगी। अगर आपके पास कुछ ऐसे स्पेलिंग या नाम हैं जिनमें स्पेस नहीं आता है तो वो और भी अच्छी बात है, क्योंकि यहाँ पर एक नाम बार बार रिपीट हो रहा है, फिफ्थ बी, फिफ्थ सी, लेकिन जब आप डिस्ट्रिक्ट बनाएंगे या स्टेट्स बनाएंगे या ब्लॉक्स बनाएंगे तो वहाँ पर हो सकता है कि वो नाम बार बार रिपीट ना हो। तो अब आते हैं मेन चीज़ पर कि इससे वो टेबल कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर सिलेक्शन को सेव करना सीखते हैं, कैसे हम किसी सेलेक्टेड लिस्ट को नाम से सेव करते हैं और कहीं दूसरी जगह उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आपने वी लुकअप फार्मूला लगाया था तब आपको वहाँ पर सिलेक्शन की ज़रूरत पड़ी थी। अगर हमारे पास सिलेक्शन सेव होता तो हम बड़े आराम से किसी भी शीट की सिलेक्शन को किसी दूसरी शीट पर बड़े आराम से इस्तेमाल कर सकते थे। तो यहाँ पर सबसे पहले हम पहली वाली जो लिस्ट है उसको सेलेक्ट कर लेते हैं, जाते हैं फार्मूला पर और यहाँ पर नेम मैनेजर आपको दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर आपको दिखाई देगा न्यू का ऑप्शन। अब यहाँ पर सबसे ऊपर ये पूछ रहा है नेम, तो यहाँ पर ऑलरेडी इसने फिफ्थ ले लिया है, लेकिन हमें ये फिफ्थ के नाम से सेव नहीं करनी है, हमें सेव करनी है ये क्लास के नाम से। तो यहाँ पर हम तो यहाँ पर हम क्लास टाइप कर देंगे और इस लिस्ट को क्लास के नाम से सेव कर देंगे। तो आप देखेंगे यहाँ पर एक लिस्ट आ गई है जो कि क्लास के नाम से सेव है। इसी तरीके से सभी लिस्ट के हेडर्स से हम इन सभी लिस्ट को सेव कर लेंगे। तो अब हम दूसरा सिलेक्शन करते हैं, तो इसको हम यहाँ से क्लोज कर देते हैं। इसका एक दूसरा तरीका भी है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको फार्मूला पे नहीं जाना है, आप सीधे सीधे यहाँ से सेलेक्ट कीजिए और यहाँ पर आप जाकर नेम टाइप कर दीजिए। ये भी नेम बॉक्स है और ये भी आपके सिलेक्शन को आपके नाम से सेव कर देगा। तो आप यहाँ पर भी स्पेलिंग डाल सकते हैं। हमने यहाँ पर फिफ्थ डाला और एंटर कर दिया। तो आप देखेंगे जो भी आपके सिलेक्शन होंगे जिन्हें आप सेव करते जा रहे होंगे वो यहाँ पर आपको Dropdown menu में दिखाई देने लग जाएंगे। इसी तरीके से हम सभी लिस्ट को एक एक करके यहाँ पर सेव कर लेते हैं। बस आपको सेलेक्ट करना है, नेम बॉक्स में जाना है और वहाँ उसका नाम टाइप कर देना है और एंटर कर देना है। तो आप देखेंगे फोर्थ वाली जो क्लास है उसके लिए भी यहाँ पर सिलेक्शन रेडी हो गया। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आप के अगर सिलेक्शन में अंडरस्कोर लगा हुआ है तो आपको सेम उसी तरीके से उसको यहाँ पर टाइप करना है। आप चाहें तो यहाँ से इसको सेलेक्ट करके कॉपी भी कर सकते हैं और कॉपी करने के बाद भी सिलेक्शन को यहाँ पर पेस्ट करके और एंटर कर सकते हैं। तो ये भी आप ध्यान रखिएगा जब आप इस तरीके की लिस्ट को नाम वाइज नेम बॉक्स में सेलेक्ट करें। तो हम एक एक करके सभी को कर लेते हैं और उसके बाद में हम आपको बताते हैं। तो आप देखिए हमने सभी लिस्ट को नेम टैग से सेव कर लिया है और आपको यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको वो सभी लिस्ट यहाँ पर दिखाई दे जाएंगी। देखिए fifth A, fifth B, fifth C, इस तरीके से ये जो सभी लिस्ट हैं वो नाम से यहाँ पर सेव हो गई हैं। अब आता है हमारा अगला चरण। हम दूसरी शीट पर जाएंगे या इसी शीट पर भी आप कहीं पर भी Dropdown List बना सकते हैं। तो हम दूसरी शीट पर जाते हैं और यहाँ पर आपको इस्तेमाल करना है डाटा वैलिडेशन का। तो आप डाटा वैलिडेशन पर क्लिक कीजिए।
यहाँ पर आपको सेटिंग दिखाई देगी और यहाँ पर वैलिडेशन क्राइटेरिया दिखाई देगा। इसको क्लिक कीजिए और यहाँ से जाइए लिस्ट पर और यहाँ पे आपको दिखाई देगी सोर्स। तो आपको सिर्फ बराबर का निशान लगाना है और सोर्स में आपको टाइप कर देना है क्लास, जो कि हमने वहाँ पर सेव किया था, और इसको ओके कर देना है। आप जैसे ही करेंगे आपको यहाँ पर वो तीनों क्लासेस दिखाई देने लग जाएंगी। तो ये एक बहुत अच्छा तरीका है, आपको कहीं पे कोई सिलेक्शन नहीं करना है क्योंकि आपका सिलेक्शन पहले से किसी नाम से सेव है तो आपको क्लासेस वहाँ पर पहले से दिखाई दे जाएंगी। अब आता है अगला ऑप्शन, क्लास वाइज आपको यहाँ पर निकालना है सेक्शंस को और सेक्शंस के हिसाब से आपको वहाँ के स्टूडेंट्स के नेम निकालने हैं। तो वो आप कैसे करेंगे वो भी अभी हम देख लेते हैं। अब आपको चाहिए क्लास के हिसाब से जो सेक्शन है वो यहाँ पर आए, तो सेकंड वाले इसके नीचे के सेल को भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं या इसके बराबर वाले सेल को भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और हम फिर से जाते हैं डेटा में, यहाँ पर डेटा वैलिडेशन में, और यहाँ से फिर वही लिस्ट को सेलेक्ट करते हैं, लेकिन सोर्स में अभी हम कुछ अलग हटके चीज़ देंगे। यहाँ पर हम टाइप करेंगे छोटा सा फार्मूला, तो यहाँ पर हम टाइप करेंगे एक फार्मूला, आप नोट कर लीजिए, इसका नाम है इनडायरेक्ट। तो I N D I R E C T, indirect लिखने के बाद में आपको लगाना है एक ब्रैकेट और यहाँ पर लगाना है आपको डॉलर का निशान। डॉलर का निशान लगाने के बाद में आपको जो सोर्स देनी है वो देनी है जो आपका जो सेल है जिसमें आपने वो पहली वाली वैल्यू लिखी है। तो यहाँ पर ये जो वैल्यू आ रही है हमारी जो क्लास है वो है सी फोर, तो यहाँ पर हम टाइप कर देंगे सी फोर और इस ब्रैकेट को बंद करके यहाँ से इसे ओके करेंगे। तो आप देखेंगे हमारा दूसरा वाला जो Dropdown menu है उसमें फोर्थ के जो सभी सेक्शंस हैं वो हमें यहाँ पर दिखाई देने लग गए हैं। अगर यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेते हैं फिफ्थ को तो आप देखेंगे फिफ्थ के सभी सेक्शंस हमें यहाँ पर दिखाई देने लग जाएंगे। और अगर यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं हम थर्ड को तो थर्ड के जो सभी सेक्शंस हैं वो हमें यहाँ पर दिखाई देने लग जाएंगे। अब आपको सिंपली इतना अगले वाले के लिए भी यही करना है, आपको यहाँ पर किसी भी कॉलम को सेलेक्ट करना है और जाना है डेटा वैलिडेशन पर। यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है लिस्ट को और यहाँ पर आपको वही फॉर्मूला टाइप करना है इनडायरेक्ट। तो यहाँ पर आप लगाएंगे बराबर का निशान, आप लिखेंगे I N D I R E C T, bracket open करेंगे, यहाँ पर लगाएंगे आप डॉलर का निशान और जो सेल आपका सेक्शन वाला है उसका नाम आप यहाँ पर देंगे। तो ये अभी जो सेल है सेक्शन का वो है ई फोर, तो यहाँ पर हम टाइप कर देंगे ई फोर, इसको ब्रैकेट को बंद करेंगे और यहाँ से ओके करेंगे। तो आप देखेंगे कि थर्ड क्लास के सेक्शन बी के जो सभी बच्चे हैं उन सभी के नाम यहाँ पर आ जाएंगे। तो आप यहाँ से उनको सेलेक्ट कर सकते हैं। इसी तरीके से हमें फिफ्थ क्लास के फर्स्ट सेक्शन के बच्चों के नाम चाहिए तो आप जैसे उसको सेलेक्ट करेंगे वो आपको यहाँ पर दिखाई देने लग जाएंगे। सेक्शन बी के बच्चों के अगर नाम चाहिए तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए, वो आपको यहाँ पर दिखाई देने लग जाएंगे। तो इस तरीके से dynamic Dropdown List आप Excel में बड़े आराम से बना सकते हैं और इसका कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
आशा है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमें कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। और हमारी वेबसाइट www.mybigguide.com पर जाना ना भूलिए, क्योंकि आपको वहाँ पर मिलने वाले हैं ढेर सारे कंप्यूटर से रिलेटेड टिप्स और ट्रिक्स और बहुत सारे ऐसे रोजगार परक कोर्सों के बारे में जानकारी। बहुत बहुत धन्यवाद।